किसान साथियों नमस्कार, एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष रोजगार की एक शानदार जानकारी के साथ। आज एक फार्म में हूं दोस्त, समेकित रूप से यहां पर कृषि कार्य हो रहा है, एक साथ मुर्गी का भी पालन हो रहा है, पालन हो रहा है और बकरी का भी पालन हो रहा है।
बतख का भी पालन।
और यहाँ पर पीछे आप देख पा रहे होंगे नेपियर की खेती भी हो रही है। तो फार्मिंग में भाई मेरे कैसे आप पैसे कमाएंगे, कंप्लीट जानकारी आज के वीडियो में मिलने वाली है। और आपको बता दें कि फार्मिंग जो मुर्गी पालन या मछली बकरी पालन या बतख पालन जो करते हैं उससे तो इनकम होती ही है। जो नेपियर की जो खेती आप देख रहे हैं, काफ़ी बड़े एरिया में ये किए हुए हैं। तीन साल में इन्होंने पाँच लाख का सिर्फ नेपियर बेचा है। तो समझ सकते हैं कि किस लेवल पर इनकी फार्मिंग चल रही है। तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अगर पैसे कमाना चाहते हैं रियल में फार्मिंग से, तो आज की वीडियो काफ़ी खास रहेगी आपके लिए, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। सर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
जी आपका बहुत बहुत स्वागत है पूर्णिया में हमारे के जे एम गोट फार्म पे।
लगभग साढ़े सात सौ वीडियो मैंने बनाए हैं सर यूट्यूब पर, उसमें से लगभग साढ़े छः सौ फार्मिंग से रिलेटेड थे, लेकिन पहली बार ऐसा लगा इस फार्म पर आकर के वाकई आप सफल किसान हैं।
नहीं, ये तो हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, अभी भी हम लोग सीख ही रहे हैं और हम लोगों को कम दिन हुआ है, लेकिन हम लोग नेपियर ग्रास की खेती बहुत दिनों से कर रहे हैं।
जो आपने बताया सर कि तीन साल में पाँच लाख खंड नेपियर आपने सिर्फ बेचा है, ये क्या तरीका है, कैसे बेचते हैं सर, क्या तरीका है आपका बेचने का?
ये एक सिंपल तरीका है, जैसे कि कोई भी आदमी अगर नेपियर ग्रास, इससे अच्छा खेती हो ही नहीं सकता है। अगर आप एक रुपये के जी भी बेचेंगे तो भी प्रॉफिटेबल बिजनेस है। हम लोग तो यहाँ पे छः सौ रुपये कुंटल आज तीन साल से अपने आस पास, पास में जितने शहर में डेयरी फार्म वाले हैं, जिनके पास दस बारह पंद्रह गायें होती हैं, वो लोगों को हरा चारा मिलता नहीं है, वो लोग सिर्फ सूखे चारे पे ही अपने डेयरी फार्म को चलाते हैं। तो हम लोगों ने एक पहल किया, लोगों के पास गए, छोटा पैकेट बनाया और उन लोगों को कन्विंस किया, बताया कि हरा चारा हम लोग आपको अवेलेबल करा सकते हैं, इस पर प्रोटीन होता है, इसको खिलाने से दूध बढ़ेगा। और हम लोगों ने पहले कुछ फ्री में लोगों को दिया और बताया, जब लोगों ने इस्तेमाल किया और उनसे उन लोगों को फ़ायदा मिला, गाय का दूध बढ़ गया, गाय के बदन पे चार्मिन आ गया, कैल्शियम एक्स्ट्रा नहीं देने लगा, देने, देना पड़ने लगा लोगों को, तो फिर उन लोगों ने हम लोगों से एक रेट फिक्स किया और हम लोगों से वो पर डे लेने लगे। तो अभी तो आप लोग आज हमारे यहाँ लेट आए, आप अगर सवेरे आते तो मेरी गाड़ी इसको कुट्टी करके, हमारा लड़का लोग कुट्टी करके बोरा में पैक करता है, जिन जिन लोगों किन्हीं को तीस के जी, किसी का पचास के जी, किन्हीं का एक कुंटल, इस तरीके का बोरा पैक होता है। और वो मेरे पास टोटो गाड़ी है, उससे सारे किसान के यहाँ जो जो डेयरी फार्म वाले हैं उनके यहाँ डिलीवर कर दिया जाता है।
तो आपका जो फार्म है ये कहाँ पर है सर, वो कंप्लीट एड्रेस हमारे भाई को बताइए पहले।
ये ये फार्म हम लोग का एकदम सिंपल लोकेशन है, पूर्णिया शहर है। पूर्णिया शहर से छः किलोमीटर दूर एक बनभाग जगह है, ये के नगर ब्लॉक में आता है। के नगर ब्लॉक में बनभाग जगह है, नूरी चौक पर आके आप किसी से भी पूछ सकते हैं के जी एम गोट फार्म कहाँ है, बता देगा। ये हवाई अड्डा है हम लोगों के यहाँ पास में, जो पूर्णिया में हवाई अड्डा बनने वाला है, हवाई अड्डा बनने वाला है, बहुत सारा मोदी जी के भाषण में, पप्पू यादव के भाषण में और लोगों के भाषण में आप लोग सुन रहे हैं, वही हवाई अड्डा के बगल में ही है। हवाई अड्डा हम लोगों से एक किलोमीटर दूर बनने वाला है।
छः किलोमीटर पूर्णिया शहर से है।
जी, पूर्णिया शहर से बस स्टैंड से छः किलोमीटर है।
और आपका जो हरा चारा है पूर्णिया शहर में ही खटाल वगैरह में जाता है।
जी जी, जितना डेयरी फार्म वाले हैं सभी के यहाँ जाता है लगभग।
चलिए अच्छी बात है। अब बात करते हैं सर ये आपके फार्मिंग के विषय में। तो ये जो फार्म की नींव आप, आपने डाली थी, वो कब डाली थी?
ये तो हम लोग लगभग तीन साल पहले यहाँ पे आए थे, लेकिन गोट फार्मिंग को हम लोगों ने अपने घर से उठा के दिसंबर में यहाँ पे शिफ्ट किया। ये जो आप कटहल का पौधा देख रहे हैं, ये सब हम लोगों ने फार्मिंग के से पहले ही लगा दिया था और ये तीन साल में पौधा रेडी है।
अच्छा अच्छा।
अब हमारी बकरियों को पत्ता का भी दिक्कत नहीं होता, छाँव भी है, बकरिया को छाँव भी मिल जाता है। तो दिसंबर में हम लोगों ने यहाँ पे सब कुछ शिफ्ट किया है और दिसंबर से हम लोग यहाँ पे बत्तख, मुर्गी, हंस और बकरी सब कुछ की फार्मिंग कर रहे हैं मज़े से।
तो बत्तख, मुर्गी, हंस की फार्मिंग आप यहाँ पर कर रहे हैं, तो कमाई का जरिया कैसा है, किस तरह से आप इन लोगों से पैसा कमाते हैं आप?
देखिए, कमाई का जरिया सिंपल है, आपका बत्तख और मुर्गी आपको कमा के देगी, जो आपकी बकरी को फ्री ऑफ कॉस्ट पाल देगी। नेपियर ग्रास का जो पैसा है वो आपका तो आ ही रहा है लगभग तीन सालों से, लेकिन अभी बकरी पालने के लिए आपकी बकरी को बत्तख और मुर्गी पाल देगी। मेरे पास मात्र उन्नीस मुर्गी है और मुझे पर डे पंद्रह अंडा बारह अंडा मिल जाता है, पंद्रह रुपये पीस बिक जाता है।
कैसे अंडा बिकता है सर?
आपके फार्म से आके ले जाके गर्मी के रूप मौसम में भी पंद्रह रुपये, बारह रुपये, पंद्रह रुपये बिक जाता है।
गर्मी के मौसम में सर पंद्रह रुपये, और हंस जो है उससे कैसे पैसा कमाते
नहीं, हंस से आप भी तो हम लोगों को प्रॉफिट नहीं है। हम लोगों ने दो एक जोड़ा ही हंस लाया था, लेकिन अभी हम लोगों के पास उसका आठ बच्चा और आ गया, तो अभी हम अगर उसको बेच देंगे तो लगभग तीन हज़ार रुपये पेड़ वो बिक जाएगा, तो उससे प्रॉफिट आ सकता है, लेकिन हम लोगों का बेचने का प्लान नहीं है। बत्तख का अंडा भी दस रुपये पीस बिक जाता है। बहुत सारे शौकीन लोग हैं जो बत्तख का अंडा खाना पसंद करते हैं। मेरा एक जो अंडा बेचने वाले दुकानदार हैं, उनसे कॉन्टैक्ट है, जो बैठ के अंडा बेचते हैं, उनके यहाँ एक कस्टमर है जो पाँच अंडा पर डे बत्तख का खाते हैं, तो हम लोग उनको बत्तख का अंडा सप्लाई कर देते हैं।
हैं? देसी मिल जाता है उनको।
ये हाँ, देसी मिल जाता है प्योर। और बत्तख को पालने में भी हम लोग को जीरो कॉस्ट है।
हाँ तो
हम लोग मछली का कचरा लेके आते हैं मार्केट से, जहाँ मछली बनता है उसका भोटी चोटा वो लेके आते हैं हम लोग।
अच्छा अच्छा, मार्केट से
होटल जो है, जहाँ हम लोग के यहाँ पे अगल बगल हाँ बहुत सारा होटल है जो चिकन चावल बेचता है, उसके यहाँ का वेस्टेज चावल हम लोग लेके आ जाते हैं, जो हम लोगों की बत्तख मुर्गी खा लेती है, फ्री में हम लोगों को अंडा मिल जाता है।
वेस्टेज हो जाता है, फ्री में हो जाता है। यानी कि मुर्गी का पालन और बत्तख का पालन अपने आप फ्री में करते हैं, और जो बकरी आपकी पलती है उसी के पैसे से पलती है।
हाँ, हम लोग लगभग लगभग वो उसी के पैसे से पल जाता है।
तो मुर्गी और बत्तख को आपने क्या आप क्या खिलाते हैं वो तो हमारे भाई को बता दिया। बकरी को आप क्या खिलाते हैं?
बकरी को के लिए सिंपल है, हम लोग थोड़ा गेहूं का भूसा ले लेते हैं, नेपियर ग्रास है ही हम लोगों के पास। नेपियर ग्रास के नीचे भी नेपियर ग्रास अपना कुछ छोड़ता है, जैसे उसके नीचे बहुत सारा दूब घास हो जाता है, जो बकरियों के लिए बहुत पसंदीदा चारा है।
जी जी।
तो हम लोग सुबह थोड़ा नेपियर ग्रास, गेहूं का भूसा, उसमें दर्रा चोकर ये सब मिला के दे देते हैं। दिन में थोड़ा पीनट है, ऐसे आप लोग जानते ही हैं, आपके चैनल के माध्यम से लोगों ने मुझे पहले भी देखा है, आज से दो साल पहले भी पीनट है के बारे में बहुत लोगों ने बहुत प्यार भी दिया उस वीडियो को। तो वो पीनट है का भी हम लोगों के पास है भी स्टॉक, वो दिन में डाल देते हैं। फिर शाम में दिन में हमारा स्टाफ भोला है, एक मेरा भाई है, इधर आ जा भोला, ये मेरा भाई है, यही मेरे फार्म को देखता है, ये मेरा भोला भाई है। ये दिन में वो दूब घास निकाल के लाके बकरियों को दे देता है तीन बजे के आसपास। दिन में पीनट है दे देते हैं, शाम में फिर वही नेपियर ग्रास, थोड़ा सा गेहूं का भूसा और थोड़ा दर्रा चोकर मिला के हम लोग अपनी बकरियों को दे देते हैं। तो बकरियों को भी खिलाने का कॉस्ट हम लोगों का बहुत ज़्यादा नहीं है।
आ, सर आपने हे की चर्चा की, तो हे क्या है सर, इसके विषय में कुछ बताइए।
देखिए, हे जैसे कि जो भी हरा चारा होता है, जैसे अल्फा अल्फा है, जैसे पीनट है, मूंगफली है, तो मूंगफली का क्या होता है कि हम लोग यहाँ तो अल्फा अल्फा की हम लोग खेती करते नहीं हैं, लेकिन जो अदर कंट्री है हिंदुस्तान के अलावा, जैसे सऊदी अरब है, कतर है, कुवैत है और न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, तो इन जगहों पे गोट फार्मिंग, डेयरी फार्मिंग, ये जितने भी फार्मिंग होती है ये हे और हरे चारे पे होती है। वो लोग सूखा चारा अपने बकरियों को या अपनी गायों को नहीं परोसते हैं, इसलिए हम लोगों से बहुत आगे हैं वो लोग आज के डेट में फार्मिंग में, हिंदुस्तान से बहुत आगे हैं। तो लेकिन उनके पास हे जाता कहाँ से है? उनके पास हे हिंदुस्तान और पाकिस्तान से ही जाता है। तो मैंने बहुत सारा वीडियो पाकिस्तान और अदर कंट्री का देखा जहाँ पे लोग पीनट का हे बना रहे थे। क्या होता है जी कि हम लोग के एरिया में भी बहुत बड़े पैमाने पे पीनट की खेती होती है, तो मूंगफली का दाना निकाल लेते हैं और उसका जो ऊपर का हिस्सा होता है, पेड़ होता है, थ्रेसिंग करने के बाद उसको खेत में ही छोड़ देते हैं, या तो वो खाद के लिए यूज कर लेते हैं या जलावन के लिए यूज कर लेते हैं।
पेड़ होता है।
जो लोग मूंगफली अलगाता है, जो लेबर कॉस्ट का तरीके का आदमी होता है, वही उठा के ले जाता है और उसको वो जलावन के लिए यूज करता है। लेकिन हम लोगों ने उसके, उसकी कीमत को समझा और हम लोग किसान को उसका पैसा देने लगे, उसको उठा के लेके आने लगे, उसको सुखा के, उसको कुट्टी मशीन में काट के, और हम लोगों ने एक प्रेस मशीन बनाया। मेरा एक पीनट का वीडियो आपके भी Grow My India चैनल पे भी मेरा एक वीडियो है पीनट हे पे पूरा हम लोगों ने कैसे बनाया, उस पर हम लोग हाथ से प्रेस कर रहे थे उस वीडियो पे।
जी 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 जी।
जो लोग अभी नया देखेंगे, जो दर्शक आपके, वो देखेंगे कि वो वीडियो को भी ढूंढेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो
जी, वो लिंक मैं डाल दूंगा आपके वीडियो में, ये जो वीडियो बन रहा है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पहले वाला जो वीडियो का जो हे वाला जो आपने भेजा था हमको, आप ही इंटरव्यू दिए थे, हम नहीं थे उसमें, तो उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स, हाँ बिल्कुल, उसका लिंक मैं डाल दूंगा।
हमने एक वीडियो बना के आपको भेजा तो आप देखें, देखें हम लोगों ने बहुत, यानी कि आप, आपके पास पैसा का अभाव हो तो आप छोटे स्तर पे भी शुरू करें। अब जब उससे पैसा आ जाए तो आप बड़ा कर सकते हैं। तो हम लोग क्या कर रहे थे उस टाइम आपकी वीडियो पे हाथ से प्रेस कर रहे थे, उस पर एक हाई स्केल जैक लगा के।
हम्म।
अभी हम लोगों ने उसको हटा दिया, उसमें हम लोग हाइड्रोलिक सिस्टम लगा दिया। जो हे बनाने की मशीनें होती हैं तो वो इटली से इम्पोर्ट करना होगा, इंडिया में कहीं बनती नहीं है, तो वो बहुत महंगी होती है, आठ लाख बारह लाख रुपए की मशीन है, तो हम लोगों को उतना ये नहीं है। तो हम लोगों ने लेकिन उसी तरीके के कॉपी मशीन एक छोटा सा हमने यहाँ पे लगभग साठ हज़ार रुपया इन्वेस्ट करके बना लिया खुद से।
यानी कि सर ये जो हे है, वैसे हमारे किसान भाई जो बकरी पालन के व्यवसाय में आ चुके हैं और उनके एरिया में अगर दलहनी भूसा नहीं मिल रहा हो या सिर्फ दलहनी भूसा की खेती नहीं होती है और गेहूं के भूसे की, गेहूं की खेती ज़्यादा होती है, तो आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं और बहुत सारे हमें किसान भाई भी जानते हैं कि गेहूं के भूसा में कुछ होता नहीं है, सिर्फ पेट भरने के लिए उसका है, तो उसके बेहतर विकल्प के तौर पर आप हे को रख सकते हैं।
हाँ देखिए उसका विकल्प है, मैं बताता हूँ आपको। जैसे कि आप अल्फा अल्फा अगर लगा सकते हैं, बरसीम बहुत लोग लगाते हैं बरसीम, लेकिन बरसीम में लगभग एट्टी परसेंट पानी होता है बरसीम के पौधे में, अल्फा अल्फा में सिक्सटी परसेंट पानी की मात्रा होती है।
जी जी। हम्म। जी जी।
तो आपको क्या करना है हे बनाने के लिए कि आप जब बरसीम का पौधा आपका कटने के लिए रेडी हो जाए, जब उसमें हल्का फूल हो जाए तभी लोग काटते हैं, उसको थोड़ा बड़ा होने दीजिए, उसका पानी कम होने दीजिए, और जब उस पर हल्का फूल आ जाए बरसीम पे, उसको काट लीजिए, काट के उसको ड्राई कर लीजिए, लगभग सेवेंटी परसेंट सुखा दीजिए।
जैसे अगर आप उसका ढेर बनाइएगा तो वो नहीं सूखेगा, वो गलने लगेगा।
पतला होना चाहिए परत,
हाँ, उसको पतला परत करके आप जैसे गेहूँ वहूँ को काट के खेत में फैला देते हैं, सूखने दीजिए। जब उसका सेवेंटी परसेंट ड्राई मैटर हो जाए तो उसको उठा के आप बांध के रख दीजिए। अगर लेकिन उसमें ड्राई कम होना चाहिए, अगर ड्राई मैटर ज़्यादा रह जाएगा तो फंगस लगेगा आपके पास, वो नुक्स बहुत बड़ा नुकसानदायक है।
वो भी नुकसानदायक है।
तो फंगस नहीं लगेगा, आप सब आदमी प्रेस मशीन नहीं ला सकता है ना खरीद सकता है। तो आप क्या कीजिए, उसको सूखने दीजिए। जब वो सेवेंटी परसेंट सूख जाए तो उसको आप पैक कर दीजिए, किसी से प्लास्टिक रैपिंग कर दीजिए या साइलेज वाला बैग मंगा लीजिए, उसमें पैक करके रख दीजिए, उसको थोड़ा हवा से बचा दीजिए, फिर आप उसको साल भर तक इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी को हे, हाँ, उसी को हे उसी को हे कहते हैं, हे वही हुआ।
हवा और नमी से, हवा और नमी से बचा लें। आ, तो उसमें प्रोटीन की मात्रा सर कितनी होती है?
लगभग आपको बरसीम में भी आपको सात आठ परसेंट प्रोटीन मिल जाएगा
सात आठ परसेंट, यानी कि गेहूं के भूसे से तो ज़्यादा ही।
मैक्सिमम, आपको सस्ता भी पड़ेगा,
यानी कि अगर जो ठंडी के मौसम में किसान भाई बरसीम की खेती करते हैं, दो चार पाँच कट्ठा एक्स्ट्रा अगर कर लें और मुश्किल से दो से तीन महीना अगर आप सही तरीके से अगर खेती उसको मेहनत कर करके उसको सुखा देते हैं तो साल भर का जो सूखा भूसा का टेंशन जो आप पालते हैं ना दोस्त, वो आप भूल जाइएगा।
खत्म होने वाला। ये देखिए, पीनट में बरसीम से ज़्यादा प्रोटीन होता है, इसलिए कि सब लोग जानता है कि पीनट में ही सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है, इसलिए कि पीनट बटर और भी बहुत कुछ पीनट का हम लोग खाते हैं और प्रोटीन के लिए फैट नहीं होता, प्रोटीन होता है, तो उसके पौधे में भी प्रोटीन होता है।
जी जी। हम्म, हम्म।
तो हम लोग उसका पौधा ला के सुखाते हैं बहुत अच्छे से और फिर उसको कुट्टी करते हैं, कुट्टी मशीन में बड़े वाले, और फिर हॉलर किया जाता है जिससे उससे गर्दा खत्म हो जाए, फिर प्रेस किया जाता है और चालीस किलो का बंडल बनता है। सारा वीडियो आपके इस पर है ही, और भी कुछ नया वीडियो है, जब हम लोग पीनट का काम करेंगे तो फिर आपको बुलाएंगे, तो आप वो पूरा शूट कीजिएगा।
बिल्कुल दोस्तों, तो बने रहिएगा और बहुत ही जल्द जब ये सीज़न आ जाएगा, अभी हालांकि सीज़न नहीं है पीनट का, हाँ, एक महीने के बाद स्टार्ट होगा, तो उस समय जब सीज़न आएगा ना तो उस समय मैं बिल्कुल ही पूरा का पूरा प्रोसेस मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा।
एक महीने के बाद स्टार्ट होगा।
सर के पास मैं दोबारा आऊँगा उस समय पूर्णिया
हम लोगों ने जो आपकी वीडियो, आपके माध्यम से जब वीडियो गया था तो बहुत सारे लोगों ने मुझे कॉल किया, तो मैंने हर आदमी को एक बंडल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया उनके घर तक पहुंचा के, जो नियरेस्ट बस स्टैंड था वहाँ तक, हाँ, डेमो के लिए सब लोगों ने खिलाया।
डेमो के लिए।
अभी हमारे पास एक अफरोज भाई हैं, बलिया के हैं, वो इस साल हम लोगों से डेढ़ लाख रुपए का पीनट है लिए। एक बकरी फार्मर हम लोगों से डेढ़ लाख रुपए का पीनट है लेता है, तो उनको प्रॉफिट लगता था। पहली बार उन्होंने तीस कुंटल लिया था, इस बार उन्होंने मुझसे तीन गाड़ी लगभग पैंतालीस दिया, एक गाड़ी पे पैंतालीस कुंटल माल जाता है, एक इतना माल उन्होंने अकेले ही लिया पड़ेगा। लोग मेहनत करना नहीं चाहते हैं, सिर्फ पैसा कमाना चाहते हैं, तो बिना मेहनत के पैसा नहीं होता। आप बरसीम लगाइए, सुखाइए, उसको स्टॉक कर लीजिए। आप सबके पास चाप कटर है, नहीं है तो हर गांव में बड़ा वाला मशीन होता है चाप कटर, थ्रेस बड़ा वाला चाप कटर जो ट्रैक्टर चलता है।
फिर सर
आप बरसीम को कटवा लीजिए, कटवा के बड़े वाले भक्कू में भर के पूरा एयर टाइट करके रख दीजिए। जब बरसात का सीजन आ जाता है, आपको हरा चारा नहीं मिलता है, आप निकालिए और अपने सूखा चारा में मिला के दीजिए, आपको दर्रा चोकर नहीं देना पड़ेगा।
आप भी जानते हैं बिहार में बकरी पालन की क्या स्थिति वर्तमान में है, छिपा हुआ आपसे भी नहीं है और हमसे भी नहीं है। हम भी बहुत सारे वीडियो बनाए हैं और बहुत सारे फार्म बंद होते हुए भी हमने देखे हैं। एक तरफ फार्म बंद हो रहा है, दूसरी तरफ आप सफलता की सीढ़ी चढ़ रहे हैं, तो कहाँ उन लोगों से गलती हो जाती है? नस, नस, नस्ल के कारण गलती हो जा रही है या नस्ल का चयन सही तरीके से नहीं कर पाते हैं, या तो बकरी का चयन सही तरीके से नहीं कर पाते हैं, या तो फिर उनकी दिशा सही नहीं हो पाती है। क्या वजह होती है सर बंद होने का?
देखिए, सबसे पहला कॉज बंद होने का है कि लोग बकरी लेके आते हैं सिर्फ, और बकरी को पालने की कोई तैयारी नहीं कर पाते हैं। आपको बकरी लाने से पहले आपकी बकरी को पालने की तैयारी करनी पड़ेगी। आप बहुत बड़ा घर मत बनाइए, लेकिन पहले चारा लगा लीजिए।
जी जी।
बकरी पालने से पहले आप चारा के बारे में जान लीजिए, हाँ, कि आप बकरियाँ खाती क्या क्या हैं और हम खिलाएंगे क्या।
उसके पेट का व्यवस्था कर दीजिए।
और बकरी आप बहुत दूर दूर से मत लाइए। हमने कहेंगे कि आप जाके बरबरी लाइए। हमने भी पूर्णिया में ही लोकल लोगों से जो बरबरी बाहर से लाए थे उनसे तीन बरबरी बकरी खरीदी है। आप दिखा सकते हैं उसका क्या हालत है। और हम हाँ, और जो हम लोगों ने अपने घर की बकरी है, देसी बकरी जो अपने गाँव से ख़रीदा है, उस बकरी को देख सकते हैं आप, वो बकरी कितनी अच्छी है।
टूटी हुई है सर।
तो आप अपने गाँव से अच्छी अच्छी बकरी खरीदिए जिसको सिर्फ दूध हो।
या आपके कहने अनुसार जो किसान भाई बकरी पालन के व्यवसाय में जब उतरे तो सबसे पहले बकरी के पेट का व्यवस्था कर ले, उसके भोजन का व्यवस्था कर ले, हरा चारा पर्याप्त मात्रा में खेतों में लगा ले, सूखा भूसा का सीजन में व्यवस्था।
हाँ, सबसे पहले आप चारा क्या खाएगी आपकी बकरी, जो आप बकरी लाएंगे वो किस तरीके का सूखा चारा खाएगी, आपके यहाँ मिलेगा नहीं मिलेगा तो कहाँ से मिलेगा, उसमें कितना खर्च होगा।
हाँ,
आप अपने पॉकेट को भी देख लें। अगर आप स्टॉल फीड पे बकरी पालन करना चाहते हैं तो आपके पास पैसा होना चाहिए। आप कम पैसा में, आपके पास एक लाख रुपया है, आप दस बकरी लेके आ गए, आप सोचिएगा कि हम उससे पाँच लाख कमा लेंगे, ऐसा नहीं होगा। आपको पहले पाँच लाख रुपया बकरी को खिलाना पड़ेगा, दो साल पेशेंस रखना पड़ेगा कि ये पाँच लाख रुपया इन्वेस्टमेंट है, तो जाके आपको आने वाले वक्त में प्रॉफिट नज़र आने लगेगा।
तो समय लगेगा, लेकिन उस बीच में अगर इनकम चाहिए तो कुछ आ, कुछ मुर्गी रखना होगा, कुछ बत्तख रखना होगा, या तो नेपियर घास जो आप लगा करके कैसे आप बेचते हैं किसी दूसरे को, तो वहाँ पर उनको भी बेचना पड़ेगा, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा।
आपको कुछ मेरे जैसा करना लगाना, हाँ हाँ, कुछ करना पड़ेगा आपको, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ करना पड़ेगा आपको।
तो ये जो आपका फार्म है सर, ये तो जिसमें आपने नेपियर भी लगा रखा है और यहाँ पर आपका फार्म शेड है, तो नेपियर कितनी भूमि में आपने लगाया है और ये जो आपका फार्म फैला है ये कितनी एरिया का है?
देखिए, हम लोगों के यहाँ जो हाँ अभी हम खड़े हैं यहाँ पे 1802 स्क्वायर फीट का एक कट्ठा ज़मीन होता है, तो ये टोटल मेरा बारह कट्ठा ज़मीन है और 1800 स्क्वायर फीट का एक कट्ठा होता है।
जी जी। अच्छा अच्छा।
तो हम लोग दो कट्ठा में बकरी फार्म का शेड और खुला जगह छोड़े हैं, और ये एक छोटा सा पोखर है, और ये दो कट्ठा का एरिया है, मतलब हाँ,
दो कट्ठा का ये एरिया है जिसमें आपने शेड बनाया है बकरी का, जिसमें बकरी का शेड है, एक तरफ आप खुद गेस्ट रूम बनाए हुए हैं, स्टोर रूम भी है आपका।
बकरी का स्टोर रूम भी है, वो शेड में ही है, वो लगभग चालीस फीट का एक शेड है जिसमें दस फीट का एक स्टोर रूम है और तीस फीट का बकरी का शेड है।
अच्छा,
और बाकी ये जगह जो आप देख रहे हैं ये एक से डेढ़ कट्ठा होगा, और आधा घूमने के लिए फ्री रेंज हो गया मुर्गी, बत्तख, हंस और बकरी के लिए।
घूमने बाहर घूमने के लिए।
और बाकी हम लोग लगभग पाँच कट्ठे में अभी नेपियर ग्रास लगा कर रखे हैं, और नेपियर ग्रास हम लोग लीज पे भी ज़मीन लेके वहाँ भी खेती करते हैं।
अच्छा,
पहले जो हम नेपियर काम कर रहे थे वो दस कट्ठा ज़मीन पे लगाए थे हम लोग, और दस कट्ठा बड़ी नाप वाले अठारह सौ स्क्वायर फीट वाले दस कट्ठा के ज़मीन पे जो हम लोग नेपियर लगाए थे उस पर एक कटिंग पे हम लोग सत्तर से अस्सी कुंटल घास काटते थे।
एक कटिंग पे। और आप एक साइड से घास काट के जाइएगा, लास्ट होइएगा, फिर आप सामने से काटने के लिए रेडी हो जाइए। इसी का नाम ही छः सौ रुपये कुंटल।
और साठ रुपये कुंटल बेचते थे। अच्छा, छः सौ रुपये कुंटल,
आप सोचिए कि एक कटिंग पे आप अगर साठ कुंटल ही काट रहे हैं तो कितना हो रहा है, छत्तीस हज़ार, छत्तीस हज़ार हो रहा है एक कटिंग पे।
छत्तीस हज़ार हो रहा है सर। जो
और आप साल में लगभग अगर आप छोटे हाइट पे काटते हैं तो पाँच कटिंग ले सकते हैं, जो नेपियर हम लोगों के पास है। हम लोग चार बार तो काटते ही काटते हैं।
यानी कि अगर लीज पर भी कोई भाई हमारे लेकर के नेपियर की खेती अगर करें तो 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 जितना पैसा वो दिए देंगे लैंड लॉर्ड को, उससे कम से कम बीस गुना उसकी उनकी कमाई हो सकती है।
खेती करें, आप दो रुपये पीस भी बेचते हैं तो हो जाएगा। जो मक्के की खेती करके पैसा कमाते हैं उससे दो गुना पैसा कमाएंगे, ये मेरी गारंटी है। और भी पैसा आएगा उसमें आपको, आप उसका स्टिक बेचेंगे। जब आप अपने यहाँ खेती करेंगे तो लोग आपके यहाँ उसका स्टिक लेने आएंगे। जैसे हम दो रुपये पीस उसका स्टिक बेच देते हैं, ऑल ओवर इंडिया सप्लाई देते हैं, उसका एक अलग इनकम है। स्टिक का भी पैसा आएगा और आपको घास का भी पैसा आएगा।
तो सर लंबा अनुभव आप रखते हैं बकरी पालन में भी और मुर्गी पालन में भी, तो जो किसान भाई इस फील्ड में आना चाहते हैं तो ठीक है, आपके नक्शे कदम पर चलेंगे तो सफल होने, सफलता के चांसेस ज़्यादा उनके पास होगा। नस्ल की अगर बात करें सर तो कौन सी नस्ल बेहतर रहेगी? क्योंकि बिहार में मैं वीडियो बना रहा हूँ पूर्णिया ज़िला में, तो कौन सी नस्ल बेस्ट रहेगी?
बकरी पालन के लिए, बकरी पालन के लिए जहाँ आप हैं, आपके एक सौ किलोमीटर के रेंज में जो बकरियाँ मिलती हैं लोकल बकरी, उससे बेस्ट नहीं हो सकता कुछ भी।
लोकल बकरी, यानी यानी कि आपके अनुसार देसी बकरी से बकरी पालन की शुरुआत करें।
वो आपके वातावरण में सेट है। हाँ, देसी बकरी एक सौ किलोमीटर से ही अगर आप एक सौ किलोमीटर पार करते हैं, जैसे आप पटना से बकरी लाते हैं तो पटना के वातावरण में और पूर्णिया के वातावरण में बहुत अंतर है, बहुत अंतर है, बहुत सारा अंतर है।
अंतर है, पानी का भी अंतर है,
पूर्णिया दार्जिलिंग है, पटना कुछ और है। वहाँ आपको चालीस डिग्री प्लस टेम्परेचर होता है, हम लोग के यहाँ कभी नहीं होता है। हम लोग के यहाँ ठंडा क्या कहते हैं, पाँच डिग्री चार डिग्री होता है, वहाँ कम होता है, वहाँ थोड़ा ज़्यादा ठंडा, हम लोग के यहाँ ज़्यादा होता है, वहाँ कम होता है। तो बकरियाँ भी तो सब कुछ देखेगी, सब कुछ समझेगी। हम लोग जब दूसरे जगह जाके बीमार पड़ जाते हैं तो उसको सेट होने में बहुत सारा टाइम लगेगा, आपका साल भर सेट कराने में चला जाएगा, आपको प्रॉफिट कहाँ से आएगा। आप अगर पच्चीस तीस किलोमीटर के रेंज से बकरी अच्छी अच्छी ढूंढ के लाते हैं, जिसको दूध अच्छा होता है, किसान के पास जाते हैं, मेहनत करना पड़ेगा। लोग मेहनत करना नहीं चाहते हैं, जिनके पास ज़्यादा पैसा है वो एक बार किसी ट्रेडर को दस लाख रुपया देते हैं, उनकी ट्रक से बकरी आ जाती है, जब मरती है तो फिर लोग को खोज ढूंढते हैं कि अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें, अब तो लॉस हो जाए।
काम खत्म हो जाता है और औंधे मुँह गिरते भी है।
और फिर लोगों को गाली देते हैं यूट्यूब पे, कमेंट में।
और बकरी पालन, और बकरी पालन
जैसे अभी हम ही आपको बोल रहे हैं कि हम प्रॉफिट में हैं, लेकिन उनको लगा कि अरे झूठ बोल रहा है, यही झूठा झूठा वीडियो बनाता है, भ्रम फैलाता है। तो ये भ्रम नहीं है। आपको दो तरीका है बकरी पालन करने का, या तो आप जीरो कॉस्टिंग में बकरी पालन करना चाहते हैं तो अपना सारा काम छोड़ दीजिए, बकरी खरीद लीजिए, बकरियों को चराइए और शाम में ला के अपने घर में बांध दीजिए और उससे जो बच्चा पैदा होता है उससे बेचिए, ये जीरो हुआ। अगर नहीं, आप स्टॉल फीट पर और अपने दूसरे काम को करते हुए बकरी पालन करना चाहते हैं तो आप अपने पॉकेट में पाँच लाख रुपया रख लीजिए। दस बकरी से अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो पाँच लाख रुपया रखना पड़ेगा आपको।
पाँच लाख रुपए रख लीजिए, या तो फिर दस बकरी से अगर शुरुआत करना है तो आपके नक्शे कदम पर चलना होगा, उनको समेकित कृषि प्रणाली को अपनाना होगा।
इसलिए कि आप तो काम, आप तो समय देंगे नहीं, आप तो बकरी को चारा देंगे नहीं, आप तो चारा काट के लाएंगे नहीं, तो आपको स्टाफ भी रखना पड़ेगा। तो आज के ज़माना में स्टाफ आपको कहीं दो हज़ार पाँच हज़ार में मिलता नहीं है। अगर दस हज़ार रुपया महीना भी आप स्टाफ को देते हैं तो एक लाख बीस हज़ार रुपया पर ईयर तो आपका स्टाफ का कॉस्ट चला गया।
तो वो भी
दो साल आपको वेट करना तो दो लाख चालीस हज़ार तो स्टाफ ले लेगा।
छोटे छोटे पहलुओं को पर भी हमारे किसान भाई को सोचना पड़ेगा, तब जा तब जा कर के उनको सफलता हासिल होगा।
सोचना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा, तब जाकर के। जो यंग आदमी है जिनके पास घर से कोई सपोर्ट नहीं है, पैसा नहीं है, वो बकरी फार्म में अगर आ जाते हैं कि हम स्टॉल फीट पर बकरी पालन करेंगे तो पॉसिबल नहीं है, उन्हीं का फार्म बंद होता है। आप क्या कर सकते हैं, आपके पास बकरी को खिलाने के लिए भी तो पैसा चाहिए।
तो यहाँ पर बिल्कुल सब, सब साधारण ही है, छोटा ही फार्म, लेकिन काफ़ी बढ़िया फार्म है। लेकिन शेड वगैरह मैं देख रहा हूँ बहुत ज़्यादा आपने खर्च नहीं किया है, तो शेड पर आपने कितना खर्च किया है?
नहीं, शेड बहुत सिंपल है। देखिए मेरे बकरी का शेड ही सिर्फ टीन से बना हुआ है और वो लगभग पचास साठ हज़ार रुपया खर्च हुआ होगा, सारा बांस बत्ती से बना है। मुर्गियों के लिए हम लोगों ने क्या किया है, जब भी चुनाव का टाइम है, बहुत बीस बाय दस, बीस बाय दस का सब जगह फ्लैक्स लगा होगा, वो फ्लैक्स उतर जाता है, उतरता है तो जो लोग फ्लैक्स का काम करते हैं उसको बेचते हैं। ढाई सौ तीन सौ रुपये में बीस बाय दस का फ्लैक्स मिलता है, उसका घर बनाया है। आप देख सकते हैं, आप लोगों को दिखा सकते हैं कि मेरा छप्पर भी उसी का है, मेरा पीछे का पर्दा भी उसी का है, सब कुछ फ्लैक्स का है और उस पर बांस लगता है। हम लोग के यहाँ सौ रुपये पीस बांस मिलता है, तो पाँच सौ रुपये में मुर्गी का घर बन जाएगा।
सही बात है।
पाँच से सात सौ रुपये में हज़ार रुपये लगेगा आपको लेबर कॉस्ट मिला के। चार गो बांस लगेगा, पाँच गो, दो गो फ्लैक्स खरीद लीजिए पाँच सौ रुपये का, चार गो बांस पाँच सौ रुपये का, पंद्रह सौ रुपया मैक्सिमम। बीस बाय दस का एक रूम बन के रेडी है आपका, उसमें आप दस पंद्रह मुर्गी डाल दीजिए।
अगर सही तरीके से बकरी पालन करना है या तो फिर फार्मिंग के क्षेत्र में आपको आना है तो सर ने जो बताया अक्षरशः शुरू से लेकर के अंत तक अभी तक जो इन्होंने बात बताया है, फैक्ट बताया है, और कहीं से भी एक तिनका बराबर भी इन्होंने झूठ नहीं बोला है, और जो ये कर रहे हैं वही आपके सामने ला रहे हैं। और मेरी भी कोशिश यही है, रहती है, हमेशा रहती है कि ऐसे ऐसे किसान से आपको रूबरू कराया, उनके अनुभव को साझा कराया जाता है कि जो आप कर रहे हैं करने से पहले ही बहुत कुछ आपके दिमाग में बैठ जाए कि भाई हम ऐसे करेंगे तो ऐसे होगा और ऐसे करेंगे तो नुकसान होगा, ये काम करेंगे तो लाभ होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत अच्छी जानकारी आपके द्वारा हमारे किसान भाई को मिली।
धन्यवाद आपका। आप लोग भी मेरे तरह कुछ कीजिए, आप मुर्गी लाइए, हैचरी बनाइए, बच्चा पैदा कीजिए, मुर्गी का बच्चा बेचिए, अंडा बेचिए, बत्तख लाइए, बहुत ज़्यादा मत लाइए। आप उसमें लाखों रुपया मत फंसाइए, पाँच सौ चूजा लेके आ गए, चूजा तो भूल से भी मत लाइए। अगर आपको प्रॉफिट बहुत जल्दी चाहिए तो मुर्गी लाइए, दस मुर्गी लेके आइए, एडल्ट मुर्गी लाइए, तुरंत अंडा देना स्टार्ट कर दे आपके यहाँ, और आप अंडा बेच के कुछ आ जाए आपको।
एडल्ट।
अरे कम से कम आपको दर्रा चोकर का पैसा आ जाए तो आप चारा तो कहीं से भी काट के लेके आ जाएंगे बकरी को खिलाने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो इस तरीके का कुछ करें और ग्रो करें, बकरी फार्म को आगे बढ़ाएं और हम लोगों का सपोर्ट लें जहाँ ज़रूरत हो। हम लोग पीछे हैं, खड़े हैं नीरज भाई के माध्यम से, और हम लोग सपोर्ट करने के लिए रेडी हैं जहाँ पे भी आपको ज़रूरत हो।
बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, तो करने के लिए बहुत कुछ है दोस्त, अगर करना चाहें अपने आप को लैस कर लेते हैं जानकारी से तो बहुत कुछ कर सकते हैं, पैसा कमाने के बहुत सारे स्कोप होते हैं। तो इस आज के वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा दोस्त। तो इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे दोस्त, तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।